Hey guys, welcome back to my channel my big dreams. Hope you all are doing great. तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैं बिल्कुल तैयार हो गई हूँ क्योंकि हम लोग जा रहे हैं शॉपिंग। uh, जैसे कि मैंने एक ब्लॉग में आप लोगों को बताया था कि मेरे भाई की शादी होने वाली है और हम लोग उनके घर पर विजिट हुए थे। अगर आपने वो ब्लॉग नहीं देखा है अब तक तो जल्दी से चाहिए देख लीजिए। तो हाँ गाइस, फाइनली जो है शादी की डेट वो फिक्स हो गई है। तो वो है आफ्टर रमज़ान मई फिफ्टीन को हमने रखा है। तो हमारे पास टाइम बहुत कम है। इवन दो रमज़ान का एक ऐसा महीना है जब हम लोग you know time बहुत जल्दी चला जाता है और इवन दो हम लोग रोज़े भी रहते हैं तो हम जाकर इतनी ज़्यादा धूप में शॉपिंग नहीं कर सकते। इसलिए हम लोगों ने डिसाइड किया है कि जो भी कपड़े और दूसरी मतलब छोटी मोटी चीज़ें जिसमें ज़्यादा समय लगता है वो उसकी तैयारी हम अब कर लेंगे, फिर जो भी छोटी मोटी तैयारियां बचेगी वो हम बाद में आ, कर सकते हैं। इसलिए हम लोग पहले जा रहे हैं आज कपड़ों की शॉपिंग करने। आ, तो आप मेरे साथ कनेक्टेड रहिए गाइस, क्योंकि मैं आपको एक बहुत ही अच्छे स्टोर में ले जा रही हूँ जहाँ पे हम लोग ऑलवेज परचेज करते हैं। वहाँ पे रीज़नेबल प्राइसेस भी होते हैं और बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग कलेक्शन भी है गाइस, क्योंकि आजकल ट्रेंड चल रहा है लहंगों का चल रहा है। तो मैं आपको सब कुछ दिखाऊंगी जो हमने हम ब्राइड के लिए दे लेंगे वो तो नहीं दिखाऊंगी क्योंकि वो तो सस्पेंस रहेगा तभी अच्छा लगेगा। आ, लेकिन मैं ज़रूर से एक रिव्यू आपको दूंगी लहंगों का। आ, अगर जब भी आप सिटी market जाएं, यूजुअली जो बैंगलोर में रहते हैं वो शिवाजी नगर या कमर्शियल स्ट्रीट बहुत ज़्यादा जाते हैं क्योंकि हमें लगता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा रीजनेबल और बहुत ज़्यादा वैरायटी कपड़ों की मिल जाती है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है गाइज। और ट्रस्ट मी, अगर आपको जो मैं दुकान आपको शॉप जो बताऊंगी, अगर आप वो वहाँ जाके आप अगर एक बार कपड़े देख भी लेंगी ना तो आपको इतना पसंद आएगा कि हर हमेशा आपको जो भी आपकी शादी की शॉपिंग के लिए डेफिनेटली आप वहीं जाएगी। इवन दो बहुत ज़्यादा रीज़नेबल भी है वहाँ। तो आप ज़रूर से देखते रहिएगा ये वीडियो। तो चलिए जल्दी से चलते हैं। अभी मैं अम्मी के घर पे जाऊंगी, वहाँ से हम ऑटो पिक करेंगे और हम वहाँ से market जा रहे हैं। तो आप इसी वीडियो में बने रहिए और चलिए जल्दी से चलते हैं और मैं डायरेक्ट आपको मिलूंगी अम्मी के घर के पास।
तो ये रही मायरा गाय। जब भी मैं अम्मी के घर पे जाती हूँ तो मैं उन्हें नीचे से ही कॉल कर देती हूँ, क्योंकि महक को लेके मुझे स्टेप्स पे चढ़ने थोड़ी दिक्कत होती है, इसलिए अम्मी और मायरा मुझे नीचे बुलाने आए थे। आज भी ये हर हमेशा की तरह लेट है। चलिए देखते हैं क्या करते हैं। ये रहा अम्मी का घर। ये रूम में शायद कुछ कर रही है, पता नहीं, अभी तक तैयार भी नहीं होके है।
दिख रही है।
कभी लेट करो। बोलो।
बच्चे कुछ मसाला कहते हैं।
सही से उठा लेना अल्लाह को याद कर को नमाज़ पढ़ ले को। बिस्मिल्लाह कर को पहले शुरुआत शादी का काम कर रही सो। जो भी चीज़ें ले लेकर आने जा रही तो अल्लाह को याद कर को दो रका शुक्रिया नमाज़ पढ़ को घर से निकलना। शादी का काम हो रहा से।
तो ये देखिए गाइस हम लोग ऑलमोस्ट पहुँच गए हैं। ये market की market में एक दरगाह है। आ, तो अम्मी वहाँ अंदर मिलने गई थी तो तब तक हम ये जूस पी रहे थे गन्ने का और इन्जॉय कर रहे थे क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी। बहुत ज़्यादा गर्मी है अभी से इतनी गर्मी ज़्यादा स्टार्ट हो गई है। तो नेक्स्ट चलते हैं ये शॉप पर। एक्चुअली हुआ था क्या गाइस हम लोग जो पहले मतलब दो तीन बार विज़िट कर चुके हैं वो ये शॉप नहीं है। आ, लेकिन यहाँ भी बहुत अच्छा कलेक्शन है। मैं मुझे इसका कुछ नाम याद नहीं आ रहा ठीक से लेकिन आप अगर market चले जाएँ वहाँ पे अगर किसी को पूछें कि यहाँ पे अच्छे लहंगों का मतलब शोरूम हो गया ये सब कहाँ मिलता है तो ये पूरी एक दो गलियाँ हैं जहाँ पे आपको जो भी शादी की चीज़ें हैं, जो कि मतलब कपड़े हो गए, ये सब बहुत ज़्यादा you know designer pieces में अच्छे अच्छे यहाँ पे ज़रूर मिल जाएँगे। हम लोग तो आराम से बैठ गए थे क्योंकि अभी से हालत ना इतनी ख़राब हो गई थी क्योंकि हम निकले थे ही दो बजे। तो वहाँ पहुँचते पहुँचते तीन हो गए। तो ये देखिए लहंगों का कलेक्शन तो इनके पास स्टार्टिंग जो रेंज था two thousand two thousand five hundred से था, लेकिन अम्मी ने थ्री थाउज़ेंड से स्टार्ट करवाया। ये कुछ थ्री थाउज़ेंड था, देखिए कितने अच्छे अच्छे मतलब ये अगर हम वही शोरूम में परचेज़ करने जाए तो आराम से ही टेन फिफ्टीन थाउज़ेंड हम वहाँ पे स्पेंड करके आ जाएँगे, लेकिन ये भी सेम I think price था उसका। कितना अच्छा मतलब कलर है इसका। हम लोग सोच रहे थे कि हर एक एक मतलब जो भी फ़ंक्शन है, जैसे कि शुक्राना होता है, उसे एक, जैसे कि शुक्राने में हम सोच रहे थे कि साड़ी ले लें, फिर निके में हम lehanga लेंगे, फिर रिसेप्शन होगा तो उसमें कुछ ऐसे अलग अलग हम लोग रखेंगे, एक जैसे नहीं रखेंगे। तो ये भी बहुत अच्छा लगा हमें। ये पूरा वेलवेट का है गाइस, इस पर पूरा स्टोन वर्क है। तो आप ज़रूर कमेंट में हमें बताना कि हमने क्या लिया होगा, कौन सा कलर का यहाँ पे lehanga लिया होगा। इनके पास साड़ीज़ भी बहुत सारी अवेलेबल थी आ, लेकिन अम्मी कह रही थी कि एक ही जगह हम सब कुछ ले लेंगे तो मतलब दूसरी जगह जाएंगे तो कुछ नहीं ले पाएंगे, इसलिए हम लोग एक एक स्टोर पे विज़िट किया हम लोगों ने और एक एक चीज़ ख़रीदी, जैसे कि मतलब हर एक स्टोर में डिफरेंट डिफरेंट कलेक्शन होते हैं, इसलिए हम लोग ने एक ही स्टोर से कुछ भी इस बार परचेज़ नहीं किया। ये देखिए कितना, कितने अच्छे अच्छे कलर्स है, जो भी मतलब मेरून, रेड हो गया, स्काई ब्लू जो इससे पहले गया वो। तो यहाँ पे परचेज़ करने के बाद फिर हम निकल गए गाइस। दूसरे हमें साड़ियाँ परचेज़ करनी थी, lehanga परचेज़ करने के बाद। तो गर्मी बहुत ज़्यादा थी, सब लोग आगे निकल गए थे और मैं और मायरा फिर से हम एक लेमन जूस लेके इंजॉय कर रहे थे। फिर हम लोग एक साड़ी के शोरूम में गए जो सेम गली में मिल है एक्चुअली। यहाँ पे हमें इतनी ख़ास नहीं लगी साड़ियाँ। तो हम लोगों ने सोचा कि बाजू जाके देखते हैं, क्योंकि ये पूरा मतलब हिंदूज़ जो रहते हैं वहाँ का था। तो हम लोग मुस्लिम्स में क्या है, थोड़ा चमक चमक धमक हो गए, लेकिन अच्छे डिज़ाइनर ज़्यादा अच्छा मतलब आ, देखते हैं डिज़ाइन से, क्योंकि हिंदूज़ में क्या होता है थोड़ा सिंपल ही पहनते हैं, इसलिए हम लोग वहाँ नहीं गए। आ, फिर दूसरे शॉप में आए तो वहाँ पे इतनी ग्रीन में इतनी ज़्यादा वैरायटीज़ थी, मतलब ग्रीन में डार्क ग्रीन हो गया, लाइट ग्रीन हो गया, शेडी ग्रीन हो गया, कितने सारे वैरायटीज़ थी। न्यू न्यू मतलब जो भी अभी कलेक्शन आया है वो सब यहाँ पे अवेलेबल था। तो हमने यहाँ पे साड़ी परचेज़ की, दो तीन साड़ियाँ परचेज़ की। आ, फिर हमें यहाँ पे कुछ इतना ख़ास नहीं लग रहा था, मतलब जो शिवाजी नगर में जाके मज़ा मिलता है, जो भीड़ मिलती है, वो मज़ा ना कहीं पे भी नहीं मिलता एक्चुअली में। आ, तो हम लोग यहाँ पे साड़ी लेने के बाद हमने सोचा यहाँ तो कपड़े लेने के लिए बहुत अच्छा मिल गया था हमें, लेकिन हमें और भी बाकी बहुत ज़्यादा चीज़ें लेनी थी जो कि शादी में यूज़ होती है। तो हम वहाँ से होते हुए हम फिर हमने ऑटो लिया और हम निकल गए शिवाजी नगर। ऑलमोस्ट सात आठ यहीं बज गए थे market में ही। तो पूरा दिन वेस्ट हो जाता, इसलिए हम लोग ने क्या सोचा चलिए और अभी एक दो घंटे बचे हैं तो इसलिए हमने वहाँ से निकल गए। तो मैं बता रही हूँ कि पूरा मेकअप <laughs> निकल गया है <laughs> धूप में फिर फिर के हालत एकदम ख़राब हो गई है। तो वहाँ से होते हुए देखिए हम लोग अभी पहुँच गए हैं शिवाजी नगर। जैसे कि मैंने बताया यहाँ की चमक ही कुछ अलग होती है। इवन दो मतलब हम इसलिए यहाँ पे नहीं जाते क्योंकि हर कोई यहीं रहता है, ऑलमोस्ट यहीं से शॉपिंग करता है और बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। तो इसलिए मतलब उतना हमें सेटिस्फैक्शन नहीं मिलता है यहाँ पे ख़रीदने में, इसलिए हम लोग वहाँ जाते हैं कपड़ों की ख़रीदारी के लिए। तो हमने सोचा कि वहाँ गए हैं तो यहाँ भी एक विज़िट लगाते हैं, जो भी ड्रेसेस वगैरह हमने तो नहीं ली थी तो हमने सोचा कि शिवाजी नगर से ही परचेज़ करते हैं। देखिए ये पूरा न्यू कलेक्शन आया गया शिवाजी नगर में, जो भी आ, क्या बोलते हैं मुझे अभी <laughs> याद ही वर्ड्स जब मैं ऐसे रिकॉर्ड करने के लिए बैठती हूँ तो वर्ड्स ही जो शरारा टाइप हाँ शरारा टाइप हम बोलते हैं वैसे निकले हैं। बहुत अच्छे मतलब वो यहाँ पे अच्छे अच्छे कलेक्शन यहाँ पे भी था। तो मैं महक को कैरी कर रही थी गाइस तो क्या थोड़ा फ़ोन इधर उधर हो गया था प्लीज़ इग्नोर this. तो यहाँ से होते हुए हमने बैंगल्स भी लिए थे, बहुत सारे कपड़ों, कपड़े लेने के बाद बैंगल्स की भी हमने शॉपिंग की थी, लेकिन महक बहुत ज़्यादा सता रही थी, इसलिए मैंने कुछ ख़ास शूट नहीं किया। उसके बाद हम एक चप्पल की शॉप पे गए, वहाँ पे सैंडल्स ट्राई की वो ख़रीदा, फिर वहाँ से हम लोग निकल गए क्योंकि साढ़े नौ बज गए थे, हम सुबह के मतलब आफ्टरनून से निकले हुए थे। तो that's it for this vlog guys, ये हमारी पहली विज़िट थी शॉपिंग के लिए, तो आप डेफिनेटली कमेंट में बताइए कि आपको कैसा लगा, और आप न्यू है तो एक बार ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching guys, please देखते रहिए मेरे और भी सारे वीडियोस को। आगे और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे शादी रिलेटेड वीडियोस आने वाले हैं गाइस, तो इसके लिए आपको ज़रूर से एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो देखते रहिए और एंजॉय।